नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel BRD science पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं, आज हम डिस्कस करेंगे प्रयोगशाला सहायक विज्ञान का जो उनतीस जून 2022 को पेपर आयोजित हुआ था, उस पर डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों, बने रहना वीडियो के एंड तक। अगर आप BRD SCIENCE पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन, नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। दोस्तों, science से रिलेटेड टॉपिक वाइज महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला यदि आपको देखनी है तो BRD SCIENCE पर विजिट करना और वहां से सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न मैंने करवा रखे हैं, वहां से इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला को देखना। और, और भी मैंने science से रिलेटेड महत्वपूर्ण ट्रिक्स भी करवा रखी है, तो ज़रूर आप चैनल पर विजिट करना और देखना। यदि अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो चलिए दोस्तों, करते हैं आज का सेशन स्टार्ट। देखते हैं, सबसे पहले हम biology के सारे क्वेश्चन देखेंगे जो, जो भी उनतीस जून 2022 को Lab Assistant के पेपर में पूछे गए थे। तो देखते हैं, पहला प्रश्न है, बीजावरण की भीतरी सतह को क्या कहते हैं? बीजचोल, टेगमेन, नाभिका या मध्य फल भित्ति? तो दोस्तों, बीजावरण की भीतरी सतह को कहा जाता है टेगमेन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट, कवकों की कोशिका भित्ति किससे निर्मित होती है? सेलुलोज, सिलिका, काइटिन और पेक्टिन। तो दोस्तों, सेलुलोज तो पादप कोशिका भित्ति की होती है, यानी कि पादपों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? सेलुलोज से। और कवकों की कोशिका भित्ति बनी होती है काइटिन से। इन दोनों प्रश्नों का आप ध्यान रखना दोस्तों, पूछे गए एग्जाम में, और ये आगे भी पूछे जाने की पूरी संभावना है। सेलुलोज यानी कि पादप कोशिका भित्ति सेलुलोज से बनी होती है, काइटिन कवकों की कोशिका भित्ति काइटिन से। ओके, देखते हैं नेक्स्ट, जैव विविधता शब्द को प्रतिपादित किया है चेपमैन, रोजेन, ओडम और टेंसले। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा रोजेन। रोजेन ने जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी शब्द को प्रतिपादित किया था। किसने? रोजेन ने। देखते हैं नेक्स्ट, द्विनिषेचन एवं त्रिसंलयन किस पादप वर्ग की विशेषता है? तो दोस्तों, अनावृतबीजी, आवृतबीजी, शैवाल या ब्रायोफाइट्स। तो दोस्तों, आपको पता है इसका राइट आंसर होगा एंजियोस्पर्म, यानी कि आवृतबीजी की प्रमुख विशेषता है द्विनिषेचन और त्रिसंलयन। ओके दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आवृतबीजी। देखते हैं नेक्स्ट, कुकुरमुत्ता या खुम्ब जिसे मशरूम बोला जाता है, कवकों के किस वर्ग में पाए जाते हैं? एस्कोमाइसिटीज, फाइकोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज या बेसिडियोमाइसिटीज। बताओ दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा बेसिडियोमाइसिटीज। मशरूम यानी कि, कि कुकुरमुत्ता या खुम्ब कवकों के बेसिडियोमाइसिटीज वर्ग से संबंधित है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पुष्प का सबसे बाहरी चक्र क्या है? जायांग, पुमंग, बाह्य दलपुंज या दलपुंज। तो दोस्तों, पुष्प का सबसे बाहरी भाग होता है बाह्य दलपुंज। बाह्य दलपुंज के भीतरी भाग होता है दलपुंज। जायांग होता है स्त्रीकेसर पार्ट और पुमंग होता है पुंकेसर वाला पार्ट। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट। श्वसन में ग्लूकोज का पायरुविक अम्ल में विघटन कहलाता है, पायरोलाइसिस, ग्लाइकोलाइसिस, ग्लूकोजेनेसिस या पायरोजेनेसिस। तो दोस्तों ग्लाइकोलाइसिस, ग्लूकोज का पायरुविक अम्ल में विघटन क्या कहलाता है? ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया कहाँ संपन्न होती है दोस्तों? ग्लाइकोलाइसिस की प्रक्रिया संपन्न होती है कोशिका द्रव्य में, यह भी आप ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा मूल रूपांतरण श्वसन में सहायक होता है? अवस्तंभ मूल, जटामूल, न्यूमेटोफोर या वेलामेन। दोस्तों न्यूमेटोफोर श्वसन में सहायक होता है और न्यूमेटोफोर मैंग्रोव पादपों में पाया जाता है, यानी कि दलदली इलाकों में ये मूल होती है ना, रूपांतरित होकर ऊपर की ओर ग्रोथ करने लगती है और श्वसन में सहायक होती है। ओके दोस्तों, और वेलामेन ऊतक होता है आर्किड में, आर्किड पादप में आर्द्रताग्राही मूलें होती है दोस्तों, जो कि आर्द्रता या नमी को वातावरण से अवशोषित करती है, वेलामेन ऊतक या वेलामेन मूलें। ओके दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, न्यूमेटोफोर श्वसन में सहायक होती है। देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक विषम बीजाणु टेरिडोफाइट है? सिलेजिनेला, लाइकोपोडियम, साइलोटम या इक्विसिटम। तो दोस्तों ऐसा टेरिडोफाइट जो एक विषम बीजाणु है वो है सिलेजिनेला। क्या है दोस्तों? सिलेजिनेला। देखते हैं नेक्स्ट, वह मेरिस्टेम यानी विभज्योतक जो स्थायी ऊतकों के बीच होता है उसे कौन सा मेरिस्टेम कहते हैं? अंतर्वेशी, शीर्षस्थ, पार्श्वीय या द्वितीयक। तो दोस्तों उसे अंतर्वेशी मेरिस्टेम कहा जाता है क्योंकि अंतर्वेशी मेरिस्टेम स्थायी ऊतकों के बीच में होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, अंतर्वेशी विभज्योतक। देखते हैं नेक्स्ट, अनाज के बीजों में पाया जाने वाला ढालाकार बीज पत्र कहलाता है, कैपिटुलम, बीजोपांग, स्कूटेलम या प्रांकुर चोल। तो दोस्तों स्कूटेलम एक ढालाकार बीजपत्र होता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, स्कूटेलम। देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक वृहद पोषक नहीं है? यानी कि इनमें से एक सूक्ष्म पोषक तत्व है दोस्तों, इसे छांटना है, कौन सा है? फास्फोरस, सल्फर, पोटेशियम और लोहे या आयरन। वृहद पोषक मतलब जिसकी बड़ी मात्रा में पादप को आवश्यकता होती है, और सूक्ष्म पोषक वो होते हैं जिनकी सूक्ष्म मात्रा में पादप को आवश्यकता होती है। तो दोस्तों इनमें से कौन सा है जिस जो कि सूक्ष्म पोषक है? वह है आयरन। आयरन एक सूक्ष्म पोषक है, जबकि उपरोक्त तीनों वृहद पोषक है। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा मूल तंत्र द्विबीजपत्री पादपों में पाया जाता है? द्विबीजपत्री पादपों में पाया जाने वाला मूल तंत्र होता है दोस्तों मुसला मूल तंत्र, जकड़ा मूल तंत्र, मुसला मूल तंत्र, अपस्थानिक मूल तंत्र या संग्रहण मूल तंत्र। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? मुसला मूल तंत्र।
जो कि द्विबीजपत्री पादपों में पाया जाने वाला मूल तंत्र है। याद रखना दोस्तों, पूछा जा सकता है एग्जाम में। क्यूटिकल किसमें नहीं पाया जाता है? तना, मूल, पर्ण या फल में? तो दोस्तों जड़ या मूल में क्यूटिकल नहीं पाया जाता है। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या है, जब एक अणु दूसरे अणुओं से स्वतंत्र गति करते हुए झिल्लिका को पार करते हैं तो उस विधि को क्या कहते हैं? सिम्पोर्ट, एंटीपोर्ट, यूनिपोर्ट या इनपोर्ट? तो दोस्तों जब एक अणु दूसरे अणु से स्वतंत्र रूप से झिल्ली को पार करते हैं तो उसे बोला जाता है यूनिपोर्ट, स्वतंत्र रूप से यानी कि यूनिपोर्ट। जब एक अणु दूसरे अणु मतलब दोनों अणु समान रूप से एक ही दिशा में गति करते हैं तो उसे बोला जाता है सिम्पोर्ट। ये दोनों अणु एक दूसरे के विपरीत दिशा में गति करते हैं तो उसे बोला जाता है एंटी, यानी कि विपरीत दिशा। और दोनों एक दूसरे से स्वतंत्र होकर गति करते हैं तो उसे यूनिपोर्ट बोला जाता है। इन तीनों को आप ध्यान रखना दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वह स्थान जहां सामान्य आंख में सबसे अच्छा प्रतिबिंब बनता है एवं जिसमें संवेदी कोशिकाएं विशेषकर शंकु कोशिकाएं सर्वाधिक संख्या में पाई जाती हैं, यह कहलाता है। तो दोस्तों इसे कहा जाता है येलो स्पॉट, यानी कि पित्त बिंदु। क्या कहा जाता है? पित्त बिंदु। ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मोटे तंतुओं का केंद्रीय भाग जो पतले तंतुओं से अतिच्छादित नहीं होता है कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? एम क्षेत्र, एच क्षेत्र या जेड क्षेत्र या एल क्षेत्र? तो दोस्तों मोटे तंतुओं का केंद्रीय भाग जो पतले तंतुओं से अतिच्छादित होता है उसे अतिच्छादित नहीं होता है उसे कहते हैं एच क्षेत्र। क्या बोला जाता है दोस्तों? उसे बोला जाता है एच क्षेत्र। ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट। हृदय से अशुद्ध रुधिर को किसके द्वारा दाएं आलिंद में लाया जाता है? कोरोनरी शिरा तथा कोरोनरी साइनस द्वारा, फुफ्फुस कांड द्वारा, फुफ्फुस शिराएं द्वारा, फुफ्फुस धमनी तथा कोरोनरी साइनस के द्वारा। तो दोस्तों कोरोनरी शिरा तथा कोरोनरी साइनस के द्वारा दाएं आलिंद में लाया जाता है अशुद्ध रुधिर को। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। देखते हैं नेक्स्ट। निम्न वाक्य पेशी के लिए है। हल्के बैंडों में एक्टिन होता है, बिल्कुल सही बात है दोस्तों। हल्के बैंड को विषमदैशिक बैंड कहा जाता है, नहीं दोस्तों। गहरे बैंड में मायोसिन होता है, ये भी सत्य है दोस्तों। एक्टिन तंतु मोटे तंतु होते हैं, नहीं। इनमें से कौन से वाक्य पेशी या वाक्यों का संयोजनों के गुणों को दर्शाते हैं? तो दोस्तों इसमें एक और तीन राइट आंसर होंगे। एक और तीन, यानी कि हल्के बैंड में एक्टिन होता है, सही बात है। हल्के बैंड, गहरे बैंडों में मायोसिन होता है, ये भी सही है। तो दोस्तों एक और तीन इसमें सही होंगे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा नदियों में नहीं पाया जाता है? आर्थ्रोपोड्स, क्रस्टेशियंस, मोलस्का या इकाइनोडर्मेट्स? तो दोस्तों इकाइनोडर्मेट्स नदियों में नहीं पाए जाते हैं। देखते हैं नेक्स्ट। अलवणीय जल में पाए जाने वाली खाने योग्य मछलियों के उदाहरण है कॉमन कॉर्प व कतला, रोहू, हिलसा व सार्डिन या पॉम्फ्रेट। तो दोस्तों इसमें सही विकल्प को चुनना है हमें, तो कॉमन कॉर्प व कतला और रोहू ये दो खाने योग्य मछलियां हैं दोस्तों। एक और तीन इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए, एक और सॉरी एक और दो, कॉमन कार्प व कतला और रोहू, ये अलवणीय जल में पाई जाने वाली खाने योग्य मछलियों के उदाहरण है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सिद्धांत जिसमें जीन कोश कुल जीव संख्या में जीन्स व उनके युग्म विकल्पी एक जीन जनसंख्या में सुस्थिर होती है, दिया गया था। यह सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था दोस्तों? सिवल राइट द्वारा, हार्डी वेनबर्ग द्वारा, थॉमस मल्थस द्वारा या द लेमार्क द्वारा। तो दोस्तों हार्डी वेनबर्ग द्वारा यह सिद्धांत दिया गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। बोमन संपुट के आंतरिक स्तर में विशेष प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती है जिन्हें कहते हैं फेनेस्ट्रा, पिरामिड, कैल, कैलिक्स और पोडोसाइट। दोस्तों बोमन संपुट के आंतरिक स्तर में पोडोसाइट प्रकार की विशेष कोशिकाएं पाई जाती है। कौन सी? पोडोसाइट्स प्रकार की। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। रोग जिसमें सोडियम व पोटेशियम का संतुलन बिगड़ जाता है तथा यह एल्डोस्टेरोन की अधिकता से उत्पन्न होता है, कुशिंग रोग, एडिसन का रोग, कौन रोग या हिरसुटिज्म। तो दोस्तों कौन रोग में ऐसा होता है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों biology से संबंधित टॉपिक वाइज महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी और महत्वपूर्ण ट्रिक्स के लिए BRD SCIENCE पर जरूर विजिट करना और वहां से देखना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पायरिमिडीन जो न्यूक्लिक अम्लों में मिलते हैं वे हैं साइटोसिन, यूरेसिल व थाइमिन, एडेनिन, साइटोसिन व थाइमिन, गुआनिन, साइटोसिन व थाइमिन या एडेनिन, गुआनिन व थाइमिन। तो दोस्तों ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, साइटोसिन, यूरेसिल व थाइमिन। देखते हैं नेक्स्ट। यकृत में निवाहिका त्रिक बना होता है कोटरियां यकृत पालिकाओं एवं कुफर कोशिकाओं से, यकृत कोशिकाएं कोटरियों एवं यकृत धमनी से, यकृत धमनी, यकृत निवाहिका शिरा एवं पित्त वाहिनी की शाखाओं से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यकृत धमनी, यकृत निवाहिका शिरा और पित्त वाहिनी की शाखाओं से निवाहिका त्रिक बना होता है यकृत में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हथौड़े के आकार की कर्ण अस्थिका है स्टेपीज, इनकस, मेलियस या प्रघाण। दोस्तों स्टेपीज, इनकस, मेलियस ये तीनों कर्ण की अस्थियां हैं और स्टेपीज मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि होती है दोस्तों, जबकि मेलियस हथौड़े के आकार की कर्ण अस्थिका है। क्या है दोस्तों? मेलियस।
ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कोर्डेटा तथा नॉन कोर्डेटा के बीच की योजक कड़ी है पेरिपेट्स, लियोपेलाइना, बेलेनोग्लोसस या टेकीग्लोसस। दोस्तों बेलेनोग्लोसस कोर्डेटा और नॉन कोर्डेटा के बीच की योजक कड़ी है। क्या है दोस्तों? बेलेनोग्लोसस। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, शुक्राणु प्रसु स्पर्मेटिड्स रूपांतरित होकर स्पर्म बनाते हैं, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? स्पर्मिएशन, स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस या स्पर्मेटोगोनिया। दोस्तों स्पर्मियोजेनेसिस बोला जाता है इस प्रक्रिया को, जिसमें शुक्राणु प्रसु रूपांतरित होकर स्पर्म यानी शुक्राणु बनाते हैं। क्या होती है? स्पर्मियोजेनेसिस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? Charles Darwin, the Lamarck, Weismann या वालेस। दोस्तों चार्ल्स डार्विन ने प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत प्रतिपादित किया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वह कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि है जो एच के आकार की होती है तथा ग्रीवा के समीप उपस्थित होती है? थायराइड ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि या पीनियल ग्रंथि। दोस्तों पीयूष ग्रंथि और पीनियल ग्रंथि मस्तिष्क में होती है, जबकि अधिवृक्क ग्रंथि एड्रिनल ग्रंथि वृक्क के ऊपर पाई जाती है, जबकि थायराइड ग्रंथि एच आकार की होती है और ग्रीवा के समीप होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? थायराइड ग्रंथि। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? उत्तल, अवतल, वलयाकार लेंस या बाईफोकल। तो दोस्तों मानव नेत्र में उत्तल लेंस पाया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट, नीचे दिए गई सूची में ग्रंथियों द्वारा स्रावित पदार्थों के नाम दिए गए हैं। ये पदार्थ हैं जो कि ग्रंथियों से स्रावित होते हैं। उपरोक्त में से कितनी बहिस्रावी ग्रंथियों से स्रावित पदार्थ हैं? इनमें से ऐसे पदार्थ कितने हैं दोस्तों जो कि बहिस्रावी ग्रंथि से स्रावित होते हैं? दोस्तों इंसुलिन स्रावित होता है अंतःस्रावी ग्रंथि से, जो कि अंतःस्रावी ग्रंथि, सॉरी दोस्तों, इंसुलिन स्रावित होता है अग्नाशय ग्रंथि से। अग्नाशय ग्रंथि होती है अंतःस्रावी और बहिस्रावी यानी मिक्स्ड रूप यानी मिश्रित ग्रंथि होती है। ग्लूकागोन भी अग्नाशय से स्रावित होता है। थूक जैसे कि लार है वो बहिस्रावी हो गई। कैल्सिटोनिन ये भी अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित होता है। कान, मोम, दूध और पसीना। तो दोस्तों थूक, कान, मोम, दूध और पसीना ये चार पदार्थ बहिस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहिस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित पदार्थ है कान, मोम, दूध यानी स्तन ग्रंथियां, पसीना, स्वेद ग्रंथियां और थूक यानी कि लार ग्रंथियां। तो ये चार चारों बहिस्रावी ग्रंथियों से स्रावित पदार्थ हैं। देखते हैं नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा पदार्थ नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने हेतु ईंधन की तरह प्रयुक्त होता है? कैडमियम, क्रोमियम, यूरेनियम या एल्यूमिनियम। तो दोस्तों यूरेनियम इसका राइट आंसर होगा।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लोहे से बनी वस्तु पर जंग लगना क्या कहलाता है दोस्तों? आपको पता ही है, संक्षारण कहलाता है और संक्षारण एक रासायनिक परिवर्तन होता है। क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन, संक्षारण, और यह एक रासायनिक परिवर्तन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट, पॉन्स व मेडुला किसके भाग होते हैं? नर प्रजनन तंत्र के, पत्तियों के, मस्तिष्क का या पुष्प का? तो दोस्तों पॉन्स और मेडुला जो कि श्वसन केंद्र को नियंत्रित करते हैं, मस्तिष्क के भाग होते हैं। दो चीजें ध्यान में रखनी है दोस्तों आपको, पॉन्स और मेडुला मस्तिष्क के पार्ट है और पॉन्स और मेडुला यानी कि अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, श्वसन केंद्र से संबंधित है पॉन्स। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं? फल से बीज, बीज से फूल, यानी कि दोस्तों घास को बकरी खाती है और बकरी को मानव, ये एक आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। घास से बकरी, बकरी से मानव, ये एक आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं। देखते हैं नेक्स्ट, प्रकाशिक तंतु निम्न सिद्धांत पर कार्य करता है, विवर्तन, व्यतिकरण, पूर्व सॉरी पूर्ण आंतरिक परावर्तन या अपवर्तन। दोस्तों प्रकाशिक तंतु और मृग मरीचिका जैसी मिरा जैसी सिद्धांत, सॉरी दोस्तों मिरा जैसी प्रक्रियाएं ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करती है। मृग मरीचिका का उदाहरण पूर्ण आंतरिक परावर्तन का है और प्रकाशिक तंतु भी है। देखते हैं नेक्स्ट, नाभिकीय ऊर्जा संयंत्रों में विद्युत उत्पन्न करने के लिए किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? यूरेनियम 235, आयोडीन 131, कोबाल्ट 60, यूरेनियम 238। तो दोस्तों यूरेनियम 235 का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्सीजन, फ्लोरीन तथा नाइट्रोजन तत्वों की परमाणु त्रिज्याओं का सही क्रम होगा? तो दोस्तों इनमें सबसे ज्यादा परमाणु त्रिज्या होगी नाइट्रोजन की, उससे कम होगी ऑक्सीजन की, उस सबसे कम फ्लोरीन की परमाणु त्रिज्या होती है। तो इसका क्रम होगा ऑप्शन डी, सबसे कम फ्लोरीन की, उससे ज्यादा ऑक्सीजन की, सबसे ज्यादा नाइट्रोजन की, इन तीनों में। निम्न में से कौन सा यौगिक अकार्बनिक बेंजीन कहलाता है? बोरेक्स, ग्रेफाइट, बोराजीन या पिरिमिडीन, पिरिडीन। तो दोस्तों अकार्बनिक बेंजीन कहलाता है बोराजीन। ओके दोस्तों, बोराजीन को अकार्बनिक बेंजीन कहा जाता है। यदि टी साबुन के विलयन का पृष्ठ तनाव है तो साबुन के बुलबुले का व्यास डी से टू डी करने में किए गए कार्य की गणना करें। तो दोस्तों अब हम डायरेक्ट आंसर बताएंगे आपको, six pi D square T, option C इसका राइट आंसर है। एजीसीएल में निम्न में से कौन सी प्रकार की त्रुटियां पाई जाती हैं? फ्रेंकल त्रुटि जिसमें धनायन हो, फ्रेंकल त्रुटि जिसमें ऋणायन हो, शॉटकी त्रुटि जिसमें अंतराकाशी त्रुटि। तो दोस्तों ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, एजीसीएल में फ्रेंकल त्रुटि है जिसमें धनायन हो।
ग्लास घुलनशील है एच एफ में, H two S O four में, H C L O four में या अम्लराज में। दोस्तों ग्लास घुलनशील होता है एच एफ में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। यदि पी नॉट और पी क्रमशः विलायक और उसके विलयन के वाष्प दाब है और एन वन और एन टू क्रमशः विलायक और विलयन के मोल प्रभाज है, तब ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दोस्तों पी बराबर P naught N one. Okay दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट। परस्पर क्रिया न करने वाली गैसों के मिश्रण का कुल दाब उसकी गैसों के आंशिक दाबों के योग के बराबर होता है। यह नियम है बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, एवोगैड्रो का नियम या डाल्टन का नियम। तो दोस्तों ये नियम होता है डाल्टन का नियम, ध्यान रखना डाल्टन का। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। एक विलयन के पीएच का मान तीन से बढ़ाकर छह हो जाता है, इसके H plus आयन की सांद्रता होगी सौ गुना बढ़ जाएगी, दो गुनी हो जाएगी या हजार गुना घट जाएगी या हजार गुना बढ़ जाएगी। तो दोस्तों हजार गुना घट जाएगी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अभिक्रिया N one A plus N two B बराबर M one C plus M two D के लिए डेल्टा एक्स बराबर M one plus M two minus N one plus N two K C की इकाई क्या होगी? तो दोस्तों के सी की इकाई होगी मोल प्रति लीटर की power delta X. Option B इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित अभिक्रिया का उत्पादित उत्पाद अनुमानित करें, C H triple bond C H. तो दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। एक जलीय विलयन में H plus आयन की सांद्रता दो गुणा दस की पावर माइनस चार एम है, इस विलयन की पीएच का मान क्या होगा? दोस्तों इस विलयन की पीएच का मान होगा तीन पॉइंट सात। क्षारीय मृदा धातुओं के सल्फेटों की जल में विलेयता का सही क्रम क्या होगा? दोस्तों क्षारीय मृदा धातुओं के सल्फेटों की जल में विलेयता का क्रम होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। जैसे जैसे हम नाभिक से दूर जाते हैं तो कक्षा की ऊर्जा बढ़ती है, है ना दोस्तों? नाभिक से दूर जाते हैं तो कक्षा की ऊर्जा बढ़ती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। सरलतम एल्केन ज्ञात करें। सबसे सरलतम एल्केन होती है दोस्तों मीथेन। क्या होती है? मीथेन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक तृतीयक एमीन है? तृतीयक एमीन है दोस्तों ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, तृतीयक एमीन। प्रारंभ में एक आदर्श गैस को 300 केल्विन ताप पर गर्म किया जाता है, जिससे उसका अंतिम ताप 600 केल्विन और अंतिम आयतन प्रारंभिक आयतन का दुगुना हो जाता है। अंतिम दाब प्रारंभिक दाब का या के है दुगुना, आधा, समान या 1.5 गुना। तो दोस्तों समान होगा।
एक आदर्श गैस के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों एक आदर्श गैस के लिए दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option C, D T upon D P H शून्य। आयनिक ठोस के लिए कौन सी समन्वय संख्या संभव नहीं है? दोस्तों पांच आयनिक ठोस के लिए समन्वय संख्या संभव नहीं है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इनमें से एस एस बंद नहीं है, किसमें एस एस बंद नहीं है दोस्तों? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, S two O seven minus two में एस एस बंद नहीं है, बाकी तीनों में एस एस बंद है। बॉयल का नियम इस रूप में व्यक्त किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option B, D P upon D V whole T बराबर minus K upon V square. Okay दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा जोड़ा सही है? दोस्तों दोस्तों निम्नलिखित में से हमें सही जोड़े का चयन करना है। जब ताप बढ़ता है पृष्ठ तनाव कम होता है, सही बात है दोस्तों। जब ताप घटता है पृष्ठ तनाव घटता है। क्रांतिक ताप पर पृष्ठ तनाव अधिकतम होता है, क्रांतिक ताप पर पृष्ठ तनाव खत्म हो जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन एक और चार इसके राइट आंसर होंगे। ऑप्शन एक सही है, जब ताप बढ़ता है तो पृष्ठ तनाव कम होता है और क्रांतिक ताप पर पृष्ठ तनाव खत्म हो जाता है। ओके दोस्तों ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, चार और एक। निम्नलिखित गैसों में से किसकी विसरण की दर सबसे अधिक है? तो दोस्तों एन एच थ्री की, अमोनिया की, एन एच थ्री की विसरण दर सबसे अधिक होगी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। द्रव्य का वाष्प दाब निर्भर करता है ताप पर लेकिन आयतन पर नहीं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। द्रव्य का वाष्प दाब निर्भर करता है ताप पर लेकिन आयतन पर नहीं करता। ओके दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा ज्यामितीय समभाव्यता प्रदर्शित नहीं करता है? बाकी तीनों ज्यामितीय समभाव्यता प्रदर्शित करते हैं, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। वन हेक्सीन ज्यामितीय समभाव्यता प्रदर्शित नहीं करता, जबकि two hexene, four hexene, three hexene ये तीनों ज्यामितीय समभाव्यता प्रदर्शित करते हैं। एमजीओ में होती है, एमजीओ में एनएसीएल प्रकार की संरचना होती है दोस्तों। क्या होती है? एनएसीएल प्रकार की संरचना होती है एमजीओ में। निम्न में से कौन सा लुईस अम्ल नहीं है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से ऑप्शन डी वाला यानी कि एन सी एल थ्री में N C L three Lewis अम्ल नहीं है, बाकी तीनों लुईस अम्ल है। B C L three, B C L two, S N C L two ये तीनों लुईस अम्ल है, N C L three Lewis अम्ल नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से अमोनिया के निर्माण में ऊष्मा निकलती है, ताप का बढ़ना, दोस्तों ताप का बढ़ना साम्य स्थिरांक के मान को कम करता है। ओके दोस्तों, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ध्यान रखना, साम्य स्थिरांक के मान को कम करता है ताप का बढ़ना। वे कक्षक जिनमें त्रिज्यीय नोड्स की समान संख्या है वह होते हैं, वह होते हैं दोस्तों टू एस और थ्री पी। याद रखना क्या होते हैं, टू एस और थ्री, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा बफर विलयन के रूप में कार्य नहीं करता है? दोस्तों बफर विलयन के रूप में एच सी एल और N H four C L buffer विलयन के रूप में कार्य नहीं करते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। निम्न में से कौन सा समतलीय है? दोस्तों अक्स ई एफ फोर समतलीय यौगिक होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य मीजो या मेसो सॉरी दोस्तों मीजो समावेशी को व्यक्त करता है? कौन सा तथ्य जो मीजो समावेशी को प्रदर्शित करता है वो है दोस्तों ऑप्शन डी, मीजो समावेशी केवल एकल यौगिक होते हैं, है ना दोस्तों, याद रखना मीजो समावेशी केवल एकल यौगिक होते हैं। देखते हैं नेक्स्ट फिजिक्स के क्वेश्चन। एक खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता 10 है और उसके अभिनेत्रक लेंस की फोकल दूरी 20 सेंटीमीटर है, इसके अभिदर्शक लेंस की फोकल दूरी होगी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 200 सेंटीमीटर, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। भुजा ए वाले एक घन से विद्युत अभिवाह साई है, इसका मान क्या होगा यदि घन की भुजा का मान टू ए कर दिया जाए और परिबद्ध आवेश को आधा कर दिया जाए? तो दोस्तों ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा साई बाई टू। देखते हैं नेक्स्ट, दो आवेशों के मध्य बल का मान 200 न्यूटन है, यदि आवेशों के बीच की दूरी को दो गुना कर दिया जाता है तो बल का मान क्या होगा? दोस्तों बल का मान होगा 50 न्यूटन। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट, निम्न चित्र में प्रदर्शित किस तरह के द्वारा द्वार की भांति कार्य करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा B, N A N D. देखते हैं नेक्स्ट, ट्रांजिस्टर में दो धारा लाभ अल्फा व बीटा के बीच सही संबंध क्या होगा? तो दोस्तों सही संबंध होगा बीटा बराबर alpha upon one minus alpha, option D इसका राइट आंसर होगा, बीटा बराबर alpha upon one minus alpha. देखते हैं नेक्स्ट, सौर मंडल में ग्रहों की गति किसके संरक्षण का एक उदाहरण है? ऊर्जा का, रे के संवेग का, कोणीय संवेग का या द्रव्यमान का? तो दोस्तों सौर मंडल में ग्रहों की गति कोणीय संवेग संरक्षण का उदाहरण है। किसका? कोणीय संवेग संरक्षण का। देखते हैं नेक्स्ट, एक बंद आर्गन पाइप व एक खुले आर्गन पाइप को समान मूल आवृत्ति पर ट्यून किया जाता है, उनकी लंबाइयों का अनुपात क्या होगा? तो दोस्तों उनकी लंबाइयों का अनुपात होगा ऑप्शन बी, दो अनुपात एक। देखते हैं नेक्स्ट, ध्वनि के स्रोत को किस गति से चलना चाहिए जिसे किसी प्रेक्षक को आभासी आवृत्ति प्राकृतिक आवृत्ति की आदि के समान प्रतीत हो? तो दोस्तों उसे चलना चाहिए ऑप्शन डी, यानी कि म्यू के अकॉर्डिंग, है ना दोस्तों, केवल म्यू।
यदि किसी स्थान पर दो तरंगों के आयाम का अनुपात एक अनुपात दो हो तो अध्यारोपण सिद्धांत से अधिकतम तथा न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा नौ अनुपात एक। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट, बल आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है? तो दोस्तों बल आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है? न्यूटन मीटर। ओके दोस्तों, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। आर त्रिज्या व एम द्रव्यमान की एक समरूप वृत्ताकार डिस्क का उसके किनारे से गुजरने वाली और उसके तल के लंबवत अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण क्या होगा? तो दोस्तों जड़त्व आघूर्ण होगा ऑप्शन सी तीन बट्टे दो एम आर स्क्वायर। ओके दोस्तों, तीन बट्टे दो एम आर स्क्वायर इसका राइट आंसर है। यदि वी, ए और अक्ष क्रमशः किसी सरल आवर्त गति करने वाले कण के वेग, त्वरण व विस्थापन है तो मध्य स्थिति पर, मध्य स्थिति पर क्या होगा दोस्तों? ए अधिकतम होगा, यानी कि त्वरण अधिकतम होगा, जबकि वेग और विस्थापन शून्य हो जाएंगे। ओके दोस्तों, ए अधिकतम होगा और अक्ष व वी शून्य हो जाएंगे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट, एक सरल आवर्त दोलक का आयाम ए व आवर्तकाल टी है। अक्ष बराबर ए से अक्ष बराबर ए बाई टू तक गमन करने के लिए इसके लिए आवश्यक समय क्या होगा? तो दोस्तों, तो दोस्तों एक सरल आवर्त दोलक का आयाम ए व आवर्तकाल टी है। अक्ष बराबर ए से अक्ष बराबर ए बाई टू तक गमन करने के लिए इसके लिए आवश्यक समय क्या होगा? तो दोस्तों आवश्यक समय होगा T by six. Option A इसका राइट आंसर है। एक आवर्ती गति निम्न समीकरण से प्रदर्शित की जाती है, अक्ष बराबर जीरो पॉइंट वन साइन कोष्टक दो सौ टी प्लस जीरो पॉइंट वन। तो दोलन की आवृत्ति क्या होगी दोस्तों? तो दोलन की आवृत्ति होगी, एक मिनट, दोलन की आवृत्ति होगी सौ बटे पाई। एक आवर्ती गति, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी। हाइड्रोजन परमाणु के बोर परमाणुवीय मॉडल के अनुसार मुख्य क्वांटम संख्या व कक्षा की त्रिज्या आर में संबंध होता है। तो दोस्तों संबंध होता है आर समानुपाती एन स्क्वायर। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन परमाणु की बामर श्रेणी में सबसे लंबी तरंगदैर्ध्य के लिए प्रतिबंध यानी शर्त क्या है? एन इनिशियल बराबर तीन और एन फाइनल बराबर दो। इसका राइट आंसर होगा ए। ओके दोस्तों ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट, यदि हाइड्रोजन परमाणु के प्रथम कक्ष में स्थित इलेक्ट्रॉन 12.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा अवशोषित करता है तो यह कौन से कक्ष में उत्तेजित हो जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा तीसरे में, ऑप्शन बी।
निम्न परिपथ में यदि गैल्वेनोमीटर में विक्षेप शून्य हो तो परिबद्ध प्रतिरोध आर का मान होगा। दोस्तों प्रतिरोध आर का मान होगा छह ओम, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। दिए गए परिपथ में धारा आई का मान क्या होगा दोस्तों? आप ध्यान रखना, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, यानी कि चार एम्पियर। कौन सी परिघटना प्रकाश तरंगों के अनुप्रस्थ होने की पुष्टि करती है? दोस्तों अनुप्रस्थ होने की पुष्टि करती है ध्रुवण। ओके दोस्तों ध्यान रखना, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ध्रुवण। यंग के द्विस्लिट प्रयोग में यदि स्लिटों के बीच की दूरी आधी कर दी जाए और स्लिटों के तल एवं स्क्रीन के बीच की दूरी दोगुनी कर दी जाए तो फ्रिंज चौड़ाई हो जाएगी। तो दोस्तों फ्रिंज चौड़ाई क्या होगी? चार गुनी हो जाएगी दोस्तों। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, चार गुनी। द्रव्यमान क्षति व बंधन ऊर्जा में संबंध है दोस्तों, बी ई बराबर डेल्टा एम सी स्क्वायर इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। नाभिकीय रिएक्टर में निम्न में से कौन सा अवमंदक की तरह प्रयुक्त होता है? दोस्तों डी टू ओ यानी कि भारी जल, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। बोर के द्वितीय अभिग्रहित की व्याख्या निम्न में से किस सिद्धांत के द्वारा की जा सकती है? तो दोस्तों द्रव्य तरंग सिद्धांत के द्वारा की जा सकती है, ऑप्शन बी। कार्नो इंजन की दक्षता निर्भर करती है। दोस्तों कार्नो इंजन की दक्षता निर्भर करती है स्रोत व सिंक के ताप पर। किस पर? स्रोत व सिंक के ताप पर करती है। ऊष्मागतिकी के द्वितीय नियम के केल्विन प्लांक कथन के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही है? ऊष्मा इंजन की दक्षता एक से कम होती है दोस्तों, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ऊष्मा इंजन की दक्षता एक से कम होती है। गाउस नियम से संबंधित कौन सा कथन सत्य नहीं है? गतिशीलता या स्थिर अवस्था पर निर्भर करता है, यह कथन सत्य नहीं है। उपरोक्त तीनों कथन सत्य है दोस्तों। गाउस नियम से संबंधित देखना, कुल परिबद्ध आवेश पर निर्भर करता है, परिबद्ध आवेशों की मात्रा में प्रकृति पर निर्भर करता है, आवेश पर सॉरी माध्यम पर निर्भर करता है, लेकिन गतिशीलता या स्थिर अवस्था पर निर्भर नहीं करता। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अग्रदिशिक बायस में पीएन संधि डायोड में हासी क्षेत्र डिप्लेशन लेयर की चौड़ाई वोल्टता में वृद्धि के साथ, सॉरी दोस्तों, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वोल्टता में वृद्धि के साथ घटती है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ओके दोस्तों, ऑप्शन ए।
फोर क्यू क्यू व कैपिटल क्यू आवेश अक्ष अक्ष पर क्रमशः अक्ष बराबर जीरो, अक्ष बराबर एल अपॉन दो, अक्ष बराबर एल बिंदुओं पर स्थित है। तो क्यू का वह मान जिसके लिए आवेश कैपिटल क्यू पर कार्यरत बल शून्य होगा। तो दोस्तों माइनस क्यू, माइनस क्यू के लिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। यदि स्रोत का तापमान बढ़ा दिया जाए तो कार्नो इंजन की दक्षता, दोस्तों यदि स्रोत का तापमान बढ़ा दिया जाए तो कार्नो इंजन की दक्षता बढ़ेगी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट। ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी के साथ। आज के लिए इतना ही दोस्तों। Science से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी और महत्वपूर्ण ट्रिक्स के लिए BRD SCIENCE पर विजिट जरूर करना और वहां से सारे जो मैंने biology से रिलेटेड टॉपिक वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और पिछली भर्ती परीक्षाओं में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको करवा रखा है, तो आप वहां से देखना और कमेंट करके बताना वीडियो कैसे हैं, क्वेश्चन कैसे हैं और ट्रिक्स कैसी लगी दोस्तों, ये ज़रूर बताना। विजिट करना, देखना आप चैनल पर और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।